नमस्कार, आप देख रहे हैं News1 India, मैं हूं आपके साथ राजेश कुमार। जम्मू से हरियाणा तक योगी आदित्यनाथ का जलवा कायम है और योगी आदित्यनाथ ने जहां-जहां प्रचार किया वहां-वहां bjp की बढ़त है। हरियाणा और जम्मू कश्मीर के चुनावी नतीजे लगभग साफ हो चुके हैं। हरियाणा में जहां bjp लगातार तीसरी बार सत्ता में आती हुई दिखाई दे रही है, वहीं जम्मू कश्मीर में भी पार्टी का प्रदर्शन बेहतरीन रहा। लेकिन इस बीच अगर इन राज्यों में कोई गेम चेंजर साबित हुआ है तो वो है यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। याद करिए लोकसभा चुनाव में किस तरह विपक्ष ने जाति के नाम पे सियासी ध्रुवीकरण का खेल खेला था। यूपी में तो इसका खासा असर भी देखा जा रहा है, देखा भी गया और bjp की सीटें घट के आधी से भी कम हो गई। लेकिन बावजूद इसके सीएम योगी ने हिंदुत्व और सनातन के एजेंडे को नहीं छोड़ा। हरियाणा चुनाव में सीएम योगी के बयानों ने तो एक तरह से ट्विस्ट हिला दिया, जहां योगी ने बटेंगे तो कटेंगे जैसे बयान देके माहौल ही बदल दिया। इसके अलावा पूरे चुनाव में सीएम योगी ने सनातन के एजेंडे को मजबूती से साधे रखा। सवाल यह कि क्या योगी के इन्हीं तेवरों का bjp को फायदा मिला, जो 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी का बाधा भी पार करते दिखे, क्योंकि सीएम योगी के इसी लाइन को बाद में प्रधानमंत्री और आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने भी इसे पकड़ा। तो सवाल यह कि क्या हरियाणा के नतीजे योगी को हिंदुत्व का सबसे बड़ा पोस्टर बॉय बनाने वाले हैं? तो योगी की रैली ने दमखम दिखाया रैलियों ने, और जहां जहां प्रचार उन्होंने किया वहां वहां पार्टी बढ़त में रही। है नतीजों का इंतजार है, रुझान आ चुके हैं। रुझान में बहुमत bjp को हरियाणा में मिलता हुआ दिखाई दिया। पहले Congress शुरुआती रुझानों में आगे थी, लेकिन अब bjp बढ़त बनाए हुए है। और अगर bjp ने यहां तीसरी बार जीत की हैट्रिक लगा दी तो फिर यह ऐतिहासिक होगा। और इसमें कौन-कौन से फैक्टर हैं उस पर भी बात होगी। लेकिन योगी आदित्यनाथ जहां-जहां गए वहां-वहां पार्टी को बढ़त हासिल हो रही है। हिंदुत्व को उन्होंने धार दी, सनातन को उन्होंने उसका जिक्र किया। तो राहुल की जलेबी यहां फीकी पड़ गई और योगी आदित्यनाथ की रैलियां, सभाएं, सम्मेलन वो भारी पड़ गए। योगी फैक्टर जो है उसका कितना असर रहा इस पे भी बात करेंगे। अब से कुछ देर में एक वरिष्ठ पैनल हमारे साथ होगा, लेकिन प्रतिक्रियाएं भी लगातार आ रही हैं। Congress अब चुनाव आयोग को यह कह रही है कि धीमी रफ्तार से अपडेट किया जा रहा है डेटा।
और bjp अभी गदगद दिखाई दे रही है। शुरुआत में bjp के चेहरे, bjp नेताओं के, कार्यकर्ताओं के मायूस वो दिखाई दे रहे थे। Congress खेमे में जश्न था, जलेबियां बंटना शुरू हो गई थी। ऑर्डर और दे दिए गए कि शाम तक और ज्यादा जलेबी ले आइए। लेकिन सुबह जैसे जैसे वक्त आगे गुजरा हालात बदलते गए, जज्बात एकदम बदल गए कि भाई एकदम 60 सीटें दिखा रहे थे, बढ़त में आ गए, अचानक 30 पे आ गए और फिर अब 35 36 इस पे बढ़त बनाए हुए हैं। लेकिन बहुमत का आंकड़ा रुझानों में अभी bjp के पास है। तो अब ये हरियाणा के नतीजे तय कर देंगे कि हरियाणा का जवान किसके साथ है, हरियाणा का किसान किसके साथ है, हरियाणा का नौजवान किसके साथ है। क्योंकि बड़े बड़े वादे Congress ने भी किए, कई कमियां भी सरकार की सामने रखी, लेकिन 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी और किसानों का को लेके जो विरोध प्रदर्शन, अग्निवीर योजना को लेकर जो एक एजेंडा, वो कितना हावी रहा, ये नतीजे सब साफ कर देंगे, तय कर देंगे कि जनता किसके साथ गई, किसके खिलाफ गई, किसके वादों पे भरोसा, किसके वादों को नकारा। तो अब चूंकि योगी आदित्यनाथ ने जम्मू कश्मीर से लेकर हरियाणा तक में कई सभाएं की, सम्मेलन किए, समीक्षाएं की, संबोधित किया, उसमें हिंदुत्व को धार दी, उसमें सनातन को धार दी, उसमें हिंदुओं की बात की, उसमें यह कहा कि बटेंगे तो कटेंगे, यानी एकजुट रहने का संदेश दिया। ये सारे मैसेज, ये सारे संदेश कितने कारगर साबित हुए, क्योंकि जहां जहां उन्होंने रैलियां की वहां वहां bjp को बढ़त बनती हुई दिखाई दे रही है, वहां वहां bjp जीत की ओर बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। सवाल यही कि क्या ये नतीजे योगी आदित्यनाथ को हिंदुत्व का पोस्टर बॉय एक बार फिर सामने लाके रख देंगे, क्योंकि उन्होंने अपनी सभाओं में जो संबोधित, जो संबोधन दिया, जो संबोधित उन्होंने किया, उनमें इन्हीं शब्दों का जिक्र कई बार हुआ। उसमें सनातन का जिक्र रहा, उसमें हिंदुत्व का जिक्र रहा, उसमें हिंदुओं की बात हुई, उसमें यह कहा कि एकजुट रहना होगा, उसमें यह कहा गया कि अगर बटे तो फिर कटेंगे। ये सारे बयान जनता को पसंद आए, लाखों की संख्या में लोग उन्हें देखने और सुनने के लिए पहुंचे। चाहे बात कुरुक्षेत्र की हो, चाहे बात फरीदाबाद की हो, हरियाणा के अलग अलग क्षेत्रों में उन्होंने कई सभाएं की, जम्मू कश्मीर में कई जगह उन्होंने सभाएं की, सम्मेलन किए, संबोधित किया।
ये धुएं के बीच रोने का काम कर रहे हैं, ढोंग रच रहे हैं रोने का भी, इनको रोना भी नहीं आता है Congress वालों को। तो अब वो निर्वाचन आयोग जो निष्पक्षता से काम कर रहा है, जिस निर्वाचन आयोग में जब उनके पक्ष में फैसले आते हैं तो उसकी तारीफ करते हैं। और मैंने दो दिन पहले कहा था कि हरियाणा की जनता देगी जवाब और Congress के लोग बताएंगे ईवीएम है खराब, वो काम आज करके दिखाया है।
तो ये प्रतिक्रियाएं आ रही हैं राजनीतिक पार्टियों के लोगों की भी और आम जनता की भी। अब चूंकि शुरुआत में जब Congress के पक्ष में माहौल बना शुरुआती रुझान में, तो जलेबियां बंटने लगी, खुशी जाहिर की जाने लगी, ढोल नगाड़े बजने बजने लगे। फिर जैसे जैसे दिन आगे बढ़ने लगा, काउंटिंग बढ़ने लगी, तस्वीर बदलने लगी और बढ़त में bjp आ गई, पीछे Congress हो गई। अब सब इलेक्शन कमीशन को लेकर सवाल उठ रहे हैं कि वो डेटा धीरे अपडेट कर रहे हैं, वहां इतनी धीमी क्यों वेबसाइट चल रही है, वो डेटा अपडेट नहीं कर रहे। तो हरियाणा में योगी की कुल 14 जनसभाएं हुई, इनमें से करीब 15 सीटों पर bjp की को लीड मिली है और 11 सीटों पर जीत लगभग तय है, 4 पर कांटे का मुकाबला है। योगी का स्ट्राइक रेट हरियाणा में भी बेहतर रहा। तो योगी की अन्य राज्यों में तेजी से डिमांड बढ़ रही है और जहां जहां चुनाव होते हैं वो प्रचार के लिए जाते हैं। योगी आदित्यनाथ का प्रचार यानी जीत की गारंटी। तो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान के चुनाव में भी योगी का जलवा दिखा था। इन राज्यों में योगी का स्ट्राइक रेट 75 में से 90% रहा था और जम्मू रीजन में भी योगी ने रैलियां की। योगी ने जहां रैली की वहां रुझान में bjp बढ़त बनाए हुए है, लीड बनाए हुए है। तो हरियाणा में सीएम योगी ने 21 सीटों पर प्रचार किया और कुल 14 जनसभाएं हुई उनकी। इनमें से करीब 15 सीटों पर, चूंकि अलग-अलग सीटें थी, तो जहां-जहां योगी आदित्यनाथ ने सभाएं की, सम्मेलन किए, संबोधित किया, वहां-वहां bjp को बढ़त मिल रही है। और योगी आदित्यनाथ की डिमांड ऐसी है कि चाहे एमपी में चुनाव हो, राजस्थान में चुनाव हो, हिमाचल में चुनाव हो, कश्मीर में चुनाव हो, हरियाणा में चुनाव हो, हर उम्मीदवार ये चाहता है कि वो उनके लिए आके प्रचार करें, प्रसार करें। क्योंकि योगी अगर वहां पहुंच गए तो इसका मतलब है कि जीत लगभग 50% उसी वक्त तय हो गई। ये पिछले आंकड़े बताते हैं कि ज्यादातर सीटें जहां-जहां योगी आदित्यनाथ ने प्रचार किया पार्टी के लिए, उम्मीदवार के लिए, वहां-वहां उनको जीत हासिल हुई है। और यही वजह है कि हर कोई चाहता है कि योगी उनके लिए प्रचार करें। तो अब हरियाणा और जम्मू कश्मीर के नतीजे बहुत कुछ तय कर देंगे तो सनातन के एजेंडे पे योगी का ये डंका है, हिंदुत्व का एजेंडा उनका, सनातन का।